नमस्कार, Daily PCS GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। प्रश्न था, निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग ने सात नए मेडिकल कॉलेजों को अनुमति दी है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर महाराष्ट्र? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी एनएमसी ने उत्तर प्रदेश में सात नए मेडिकल कॉलेजों को अनुमति दे दी तथा दो मौजूदा कॉलेजों में सीटें बढ़ा दी। एनएमसी भारत में चिकित्सा शिक्षा और अभ्यास के लिए सर्वोच्च नियामक निकाय है। इसकी स्थापना वर्ष 2020 में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग अधिनियम 2019 द्वारा भारतीय चिकित्सा परिषद यानी मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के स्थान पर की गई थी। एनएमसी के पास एक चिकित्सा सलाहकार परिषद भी है जो चिकित्सा शिक्षा और प्रैक्टिस से संबंधित मामलों पर आयोग को सलाह देती है। एनएमसी प्रमुख स्क्रीनिंग परीक्षाओं जैसे कि नीट यूजी, नीट पीजी और एफएमजीई के संचालन एवं देखरेख के लिए जिम्मेदार है। यह चिकित्सा शिक्षा और प्रशिक्षण के मानकों एवं गुणवत्ता, चिकित्सकों के पंजीकरण तथा नैतिकता एवं चिकित्सा संस्थानों के मूल्यांकन व रेटिंग को भी नियंत्रित करता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश। आप में से अधिकतर स्टूडेंट्स ने इसका जवाब कमेंट सेक्शन में सही भेजा था। जवाब भेजने के लिए शुक्रिया। आइए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या फिर तमिलनाडु? इसका सही जवाब है option A, Madhya Pradesh. PM Shri पर्यटन हवाई सेवा का उद्घाटन 13 जून 2024 को किया गया। यह एक अंतर्राज्यीय हवाई सेवा है जो मध्य प्रदेश के धार्मिक और पर्यटन स्थलों को जोड़ती है। इसका उद्देश्य घरेलू एवं अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों के लिए कनेक्टिविटी में सुधार करना है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय वायु अभ्यास तरंग शक्ति चरण एक का आयोजन किया जाएगा? राजस्थान, तमिलनाडु, ओडिशा या फिर पश्चिम बंगाल? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, तमिलनाडु। अभ्यास तरंग शक्ति का पहला चरण 6 अगस्त से 14 अगस्त तक तमिलनाडु के सुलूर में आयोजित किया जाएगा और फ्रांस, जर्मनी, स्पेन तथा यूनाइटेड किंगडम सहित चार देश अपने साजो सामान के साथ इसमें भाग लेंगे। दूसरा चरण 1 से 14 सितंबर तक राजस्थान के जोधपुर में आयोजित किया जाएगा और इसमें ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश, ग्रीस, सिंगापुर, संयुक्त अरब अमीरात तथा अमेरिका अपने संसाधनों के साथ भाग लेंगे।
इसका उद्देश्य सैन्य सहयोग को बढ़ावा देना और भारत के रक्षा उद्योग को उजागर करना है, जो देश के आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण का समर्थन करता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, तमिलनाडु। अगला प्रश्न, उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में शोधकर्ताओं द्वारा दुर्लभ आर्किड प्रजाति कैलेंथे डेविडी खोजी गई है? पिथौरागढ़, चमोली, रुद्रप्रयाग या फिर पौड़ी गढ़वाल। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, पिथौरागढ़। उत्तराखंड वन विभाग के दो अनुसंधान सहयोगियों ने पिथौरागढ़ जिले के मुनस्यारी तहसील के गिनी बैंड में एक दुर्लभ आर्किड प्रजाति कैलेंथे डेविडी पाई। भारत में आर्किड की 244 प्रजातियां पाई जाती हैं तथा उत्तराखंड में इनमें से 120 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से कुछ अत्यंत दुर्लभ है। ऐसी ही एक दुर्लभ प्रजाति है कैलेंथे डेविडी, जो एक स्थलीय पौधा है जो गुच्छों में उगता है और 40 से 90 सेंटीमीटर तक की ऊंचाई तक पहुंचता है। इस प्रजाति की खोज सबसे पहले पश्चिमी हिमालय में की गई थी, जिसमें उत्तराखंड में मसूरी और मायाबस्ती, हिमाचल प्रदेश में चंबा, जम्मू कश्मीर तथा अरुणाचल प्रदेश शामिल है। उत्तराखंड में यह पहली बार वर्ष अठारह सौ अट्ठानवे में मसूरी में और वर्ष 2002 में चंपावत में पाया गया था। मौसमी बकरी चराने की गतिविधियों के कारण यह प्रजाति खतरे में है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, पिथौरागढ़। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रणाली प्रायद्वीपीय भारत की तीसरी सबसे बड़ी नदी है? गोदावरी, कृष्णा, महानदी या फिर कोई भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, महानदी। महानदी नदी प्रणाली गोदावरी और कृष्णा के बाद प्रायद्वीपीय भारत की तीसरी सबसे बड़ी नदी है तथा ओडिशा राज्य की सबसे बड़ी नदी है। इस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, ओडिशा, झारखंड और महाराष्ट्र तक विस्तारित है। इसका बेसिन उत्तर में मध्य भारत की पहाड़ियों, दक्षिण और पूर्व में पूर्वी घाट तथा पश्चिम में मैकाल पर्वतमाला से घिरा है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, महानदी। अगला प्रश्न, महानदी नदी निम्नलिखित में से किस राज्य से निकलती है? बिहार, ओडिशा, झारखंड या फिर छत्तीसगढ़। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, छत्तीसगढ़। महानदी नदी छत्तीसगढ़ राज्य में रायपुर के पास सिहावा के निकट अमरकंटक के दक्षिण में स्थित स्थान से निकलती है। शिवनाथ, हसदेव, मांड और ईब महानदी की बाईं, जबकि ओंग, तेल और जोंक इसकी दाई सहायक नदियां हैं। केंद्र सरकार ने वर्ष 2018 में महानदी जल विवाद न्यायाधिकरण का गठन किया। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, छत्तीसगढ़।
अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के अटॉर्नी general का पद प्रदान किया गया है? अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद पिछहत्तर, अनुच्छेद छिहत्तर या फिर अनुच्छेद सतहत्तर। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, अनुच्छेद छिहत्तर। भारत का अटॉर्नी general देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत भारत के अटॉर्नी general के पद की व्यवस्था की गई है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार भारत का अटॉर्नी general भारत का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है। भारत सरकार के मुख्य कानून सलाहकार होने के नाते अटॉर्नी general सभी कानूनी मामलों पर केंद्र सरकार को सलाह देने का कार्य करता है। इसके अतिरिक्त भारत का अटॉर्नी general सर्वोच्च न्यायालय में केंद्र सरकार का प्रतिनिधित्व भी करता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार अटॉर्नी general की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, अनुच्छेद छिहत्तर। अगला प्रश्न, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मणिपुर, मेघालय, असम या फिर अरुणाचल प्रदेश? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है और इसका क्षेत्रफल एक हज़ार नौ सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर है। यह भारत, म्यांमार, चीन के बीच के त्रि जंक्शन के बहुत करीब है। यह उद्यान दाफा बम श्रेणी और मिश्मी पहाड़ियों की पटकाई श्रेणी के बीच स्थित है। नामदफा वास्तव में उद्यान से निकलने वाली एक नदी का नाम है और यह नोआ देहिंग नदी से मिलती है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश। अंतिम प्रश्न है, भारत का पहला राष्ट्रीय भारतीय सिनेमा संग्रहालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थापित किया गया था? विशाखापत्तनम, मुंबई, नोएडा या फिर नागपुर? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, मुंबई। भारत के पहले राष्ट्रीय भारतीय सिनेमा संग्रहालय का उद्घाटन मुंबई में किया गया। यह 19वीं शताब्दी की शुरुआत से लेकर तकनीकी रूप से उन्नत उपकरणों के युग तक भारतीय सिनेमा के इतिहास और विकास को प्रदर्शित करता है। यह संग्रहालय 19वीं शताब्दी के विरासत बंगले गुलशन महल तथा एक अन्य नवनिर्मित अत्याधुनिक एनएमआईसी भवन में स्थित है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, मुंबई। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। मुद्रास्फीति से निपटने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक एसएलआर बढ़ाता है और सीआरआर घटाता है। एसएलआर घटाता है और सीआरआर बढ़ाता है। एसएलआर और सीआरआर दोनों बढ़ाता है या फिर कोई भी नहीं? इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। मिलेंगे अगले एपिसोड में नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए and stay motivated.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।